हेलो गोईज, दोस्तों अगर आप हर मेने थोड़ थोड़ पैसा बच्चत करके आने वाले सिर्फ 5 साल तक SIP याने की सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के तरूँ इन्वेस्ट करता हैं, तो उसके बाद बीना कोई इन्वेस्टमेंट किये, हर मेने आप 1 लाग और कहां से आपको इन्वेस्टमेंट करना है, ये सारी इन्वेस्टमेंट आपको इस वीडियो में सिंपल और इजी तरीके से बदाने पाला हूँ, तो अगर आप दोस्तों कम टाइम पिरड़ तक कम पैसा इन्वेस्टमेंट करके हर मेने एक फिक्स इंकम जनरेट करना चा आप financial planning करके future को बैतर बना सकता हैं, तो आपको यहाँ पर करना कुछ नहीं है, सिरफ 5,000 रुपे के ऐसा भी शुरू करनी है, only 5 साल तक, उसके बाद दोस्तो एक लाग रुपे हर में आप earn कर सकता है, वो कैसे, इसकी detail दोस्तो हम calculation करके देख लेता है, अब इसके लिए एक reliable platform की जरूरत होती है, जो आपको सही direction दे सके, और इसी वज़े से मैं आपको BlinkX के बारे में बताना चाता हूँ, BlinkX जेम financial के दुआरा market में लाए गया platform है, यह आपको market trends और insights के बारे में expert research और call प्रोवाइड करता है, ताकि आप सही वक्त पर trade कर सके, अपना stop loss set कर सके, और अपना target price अचेव कर सके, और BlinkX के research call सिर्फ surface level analysis नहीं, यह deep analysis के basics पे भी होते हैं, यह आपको guide करता है, कब entry लेनी है, कब exit करना है, और अपने risk को कैसे manage करना है, और BlinkX के साथ आपको यह सारे insights के साथ साथ powerful tool भी मिलते हैं, जैसे यह आपर customizable dashboard, strategy builder, और 70 plus से predefined report, जो आपको directly watch step पे मिल जाती है, यह सब आपको affordable plan में मिलते हैं, जैसे कि 199 का इनका plan है, जो कि 2 मंत के लिए है, और एक 799 का plan है, जो कि 10 मंत के लिए है, जो कि पहले 6 मंत का था, अब extend हो गया है, जीरो brokerage, जीरो fund transfer fee, जीरो call and trade charges, और जीरो square of charges के साथ, इसके साथ आपको मिलेगा unlimited trading in bank, nifty, nifty 50, equity, IPOs, currencies और NSC, futures and options, तो जितनी मर्जी आप trading कीजें, बिना किसी extra charges के, इसके साथ साथ आपको मिलता है dedicated relationship manager, जो आपको constant support करेगा, also market hours के दोरान आपको blink x के agent आपकी help के लिए ready रहते हैं, और हाँ आप callback request भी place कर सकते हैं, और दोस्तों आपको weekly webinar भी आपर मिलते हैं, ताकि आप हमेशा updated रहे market के trends और strategy के साथ, blink x पर super smart watch list feature भी है, जो आपके trends को और easy बनाते हैं, तो अगर आप bank nifty या nifty 50 में trade कर रहे हैं या फिर equity में blink x आपके trading journey को एकदम seamless, efficient और cost effective बना देता है, आप खुद इससे try करके देख सकते हैं, link आपको नीचे description में मिल जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों माल लीजे आपकी age 20 से लेकर 30 साल के बीच में है, यहाँ पर दोस्तों आप age को थोड़ा उपर नीचे मान सकत है, SIP LMSM के दरू, वो long term के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों long term के लिए कुछ बहतरी fund है, जैसे कि mid cap में, आप SIP Magnum mid cap fund के अंदर investment कर सकता है, मोतिलाल Oswal mid cap fund, यह फिर HDPC mid cap opportunity fund, वहीं अगर हम small cap की बात करें, तो इसमें यहाँ पर Nippon India small cap fund का आप ही बढ़िया fund है, SIP small cap fund, यह फिर आप HDPC के small cap fund के साथ जा सकता है, इन funds ने दोस्तों past में 20 से लेकर 28% तक के returns provide किये है, all time के अंदर, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, कि दोस्तों यह returns long term में generate किये, short term में आपको है जो कम return मिल सकता है, यह fund दोस्तों recommended नहीं है, just a example दे रहा हूं, तो हम यहाँ पर दोस्तों सीधा calculation करके देख लेता है, तो माल लिजी अगर आप 5,000 रुपी का ऐसा भी शुरू करता है, 5 साल तक, और आपको average 16% के return मिल जाता है, दोस्तों 16% के return easily मिल जाता है, अगर आप एक best portfolio बनाकर investment करता है, तो यह return आपको easily मिल जाएंगे, तो 5 साल के time period मे 5,000 मंतली के जिरे टोटल आपका investment केतना होगा? 3,000,000 रुपै, जिस पर 16% का return मिल जाता है, तो उसकी जो final value बन जाएगी वो 4,000,000 रुपै, अब यहाँ से आगे आपको कोई भी नया investment बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि अभी भी आपके पास investment का time period है, अभी तो आप काम कर रहें, कमा रहें, इसलिए यह जो 5 साल में 4,000,000 रुपै का fund बना है, इसको यहाँ पर आए जो lump sum के रूप में investment रखना है, यानि कि छोड़ देना है, 5 साल तक investment किया, 4,000,000 रुपै का fund बना, उसको आपको जो छोड़ देना है, कितने time के लिए? 15 साल के लिए, तो 15 साल में 4,101,000 रुपै की वेल्यू, अगें 16% रेडन के एसाब से 22,101,000 रुप हो जाएगी, जबकि अगर आप थोड़ असा पैसिंज रखकर, इसी 4,101,000 रुपै को आने बाले 21 साल तक hold रखता है, यानि कि लंब सम करके रखता है, तो दोस्तों आपके 4,101,000 रुपै की वेल्यू, एक करोड 4,06,000 रुप हो जाएगी, यानि दोस्तों स्टाटिंग में आपने सिर्फ 5,000 रुपै मंदली, 5 साल तक SIP करी, उसके बाद अगले 21 साल तक उस पैसों को अगर आप भूल गए, तो उसी 5,000 मंदली की वेल्यू, एक करोड से जद हो जाएगी, लेकिन दोस्तों जि सिस्टमेटिक विडिवल पलान में इंवेस्टमेट कर दीजिए, और इस पर एक लाग रुपे की मंदली इंकम शुरू कर दीजिए, और उस पर मालीज आपको 12% का भी रेट आप रेटन मिल जाता है, तो दोस्तों अगले आने वाले 25 साल तक एक लाग रुपे की मंदली इ पास-पास ही रहेगी, लेकिन यहाँ पर विचार करिए, कि अगर आज आपको मंदली 45,000 रुपे बीना किसी इंवेस्टमेंट के मिल रहा होता, तो आप यहाँ पर क्या-क्या कर रहे होते हैं, दोस्तों यह को फानेशियल स्टाड़ी है, यानि कि फानेशियल मेनेजमेंट करता है, तो फीचर आपका कापी बैतर होने बाला है, यानि कहने का मतलब दोस्तों बले ही आप कम पैसे इंवेस्टमेंट कराएं, बड़ म्यूचल फंट के अंदर इंवेस्टमेंट जरू कराएं, क्योंकि आज भी हमरे देश में जातर लोग इंवेस्टमेंट के नाम पर यह तो पोस्ट ओफिस में आइडी करता है, यह पर किसी बैंक में जाकर एपडी करवाते हैं, यह पर माल लीजे किसी LSE scheme के अंदर है जो इंवेस्टमेंट करता हैं, लेकिन वहाँ पर जो आपको इंटरेस्ट मिलता वो कितना मिलता है, मैक्जिमम साथ से लेकर 8% और वो भ इंवेस्टमेंट करेंगे, लेकिन जो मेंगई दर बढ़ रही है, उसको आप महाँ पर है जो बीटने कर पाएंगे, यानि कि आपका जितना भी इंवेस्टमेंट होगा, आज से 10 साल, 20 साल बाद वो यहाँ पर है जो मेंगई के बराबरी होगा, यानि कि जितना आपका खर और जो फंड बता है, वो जैसे एक एक जामबल के लिए है, इसका मतलब यह नहीं कि आनवले टाइम में आपको यह रिटन फिक्स मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मीजिल फंड का पैसा, स्टॉक मार्केट के अंदर इंवेस्टमेंट होता है, और आपको पता है कि दोस्तों स्टॉक मार्केट में करेक्शन है जो आते रहते हैं, यानि कि आपने एक लाइन देखी होगी, जो हमेशा उपर नीचे होती रहती है, इसका मतलब यह रेटन्स आपको कभी हाई मिलेंगे, कभी कम होकर मिलेंगे, तो अगर आपने रिस्क लेन की समता है, यानि कि आप अप कोटम देते हैं, तो वो आपका कम पैसा भी एक बड़ा फंड इजीली बन जाता है, इसके अलावा दोस्तों इस वीडियो को लेकर, अगर आपका कोई भी कोशन, कोई डाउट है, तो दोस्तों आप कमेंट बोक्स में जुरू बताएं, साथ ही दोस्तों डिस्क्रिशन बोक साथ है, वोक्सित पॉरू बॉस्तों लेकर कि मन जैसे मेंट है, टोस्तों जाद है, एक बड़ा है, ऱ गहते हैं, प्र旁ित में जाता है, तो ग्याम जाताउट कर देने बlarınली आपका शओता कि आपका कि और खाख स vorsकावे पाना है, अबवा है ***